हेलो एवरीवन, बाईस जनवरी का दिन पूरे भारत के लिए बहुत बड़ा ऐतिहासिक दिन है, क्योंकि यही दिन हमारे रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का दिन है और वो अपने Ram Mandir में विराजमान हो जाएंगे। तो इसी Ram Mandir से जुड़े हुए कुछ इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि आज मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ। फैक्ट नंबर वन, Ram Mandir की नींव लगभग पच्चीस सौ अलग अलग स्थानों की मिट्टी से तैयार किया गया है। Ram Mandir के नीचे लगभग दो हज़ार फीट पर एक टाइम कैप्सूल रखा गया है, जिसमें मंदिर से जुड़े हुए बहुत सारे फैक्ट्स हैं जो कि लिखे हुए हैं, जिससे अगर बहुत सालों के बाद भी कोई इस मंदिर के बारे में जानना चाहे तो इस टाइम कैप्सूल से जान सकता है। मंदिर में लगा हुआ घंटा लगभग चार सौ वर्कर्स ने तैयार किया है, जो कि इक्कीस सौ किलो वेट का है। ये अष्टधातु का बना हुआ है और इसे बनाने में लगभग एक साल लगे। इसे बनाने में पच्चीस लाख रुपए का खर्च पड़ा है। मंदिर में जो घड़ी लगी है वो नौ अलग अलग स्थानों के टाइम के बारे में बताती है। इसे अनिल कुमार साहू नाम के एक सब्जी विक्रेता ने तैयार किया है और इसे बनाने में उन्हें लगभग पच्चीस साल लग गए। सूरत में Ram Mandir के थीम पर ही एक नेकलेस तैयार किया गया है, जिसे बनाने में लगभग पाँच हज़ार अमेरिकन डायमंड लगे हैं। मंदिर को के निर्माण में लगभग तीस साल पुरानी ईंटों का उपयोग किया गया है। इन ईंटों पर श्री राम लिखा हुआ है और इन ईंटों को हम रामशिला भी बोलते हैं। मंदिर के निर्माण में अंजनी पहाड़ी से लाए गए पत्थरों का भी बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अंजनी पहाड़ी पर ही श्री श्री हनुमान जी का जन्म हुआ था। चंद्रकांत सोमपुरा ने तीस साल पहले ही मंदिर के की डिजाइन को तैयार कर लिया था। आ, मंदिर में किसी भी तरह के स्टील और लोहे का प्रयोग नहीं किया गया है, इसे पारंपरिक विधि से तैयार किया गया है। मंदिर को इस तरीके से तैयार किया गया है कि इसमें लगभग दस हज़ार लोग एक बार में श्री राम लला के दर्शन कर सकते हैं। Thank you.